ये कोई बिल्डिंग है, हाइट एच है, यहाँ पर दो, दो लड़के खड़े हैं, boy A boy B. B ने क्या किया, दो आइडेंटिकल बॉल दोनों के हाथ में है। देखिए यह भी लिया है, एक बॉल लिया है और यह भी एक बॉल लिया हुआ है अपने हाथ में। ओके, ए वाले ने बॉल को छोड़ दिया, ड्रॉप कर दिया, और बी वाले ने क्या किया, यू स्पीड से हॉरिजॉन्टल थ्रो किया। तो ये वाला बॉल को यू स्पीड से थ्रो कर रहा है हॉरिजॉन्टल, ये वाला बॉल को छोड़ रहा, देखिए ड्रॉप कर दे रहा है, छोड़ दे रहा है। कौन बॉल सबसे पहले ग्राउंड पर टकराएगा? चलिए टाइम शुरू होता है अब, आंसर मारिए। ए पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन बी, तीसरा at the same time both, at the same time both, और fourth option none. Quiz first, quiz of the physics. हाँ जल्दी मारिए आंसर दोनों पर। कौन सा देखे भाई, ए वाला क्या किया, दो ए है, एक ही बिल्डिंग है, एक ही बिल्डिंग पर दो लड़के खड़े हैं, ए और बी। बी वाले, ए वाले, बी वाले ने क्या किया, यू स्पीड से थ्रो किया हॉरिजॉन्टल क्षैतिज, और ए वाले ने क्या किया, बॉल को छोड़ दिया। पहले ग्राउंड पर कौन पहुंचेगा, कौन टकराएगा, जल्दी बोलिए। हाँ ए वाला कि बी वाला कि सी वाला ना, मैं ए वाला कि बी वाला कि दोनों एट the same time कि नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं सही है। ओके अब देखो भाई यहाँ पर आंसर, तो आप सोचिए जल्दी अपना क्विज, क्विज है जल्दी, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है क्विज में। यस, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्विज एक सीरीज में अब शुरू हो गई है। क्विज म, आ, जो सबसे इम्पॉर्टेंट, अ, कॉन्सेप्ट है उसका क्विज। हाँ जल्दी मारिए आंसर। हाँ आंसर है, आंसर लॉक करिए अपना आंसर। आंसर है okay 3 at the same time. अब आप सोचेंगे कैसे, एक को छोड़ दिया, बिल्ड हाइट एक है, एक को छोड़ दिया और दूसरे वाले को हॉरिजॉन्टल थ्रो कर रहे हैं, तो कैसे दोनों एक समय पर गिरेंगे? ओके इसी को कहते हैं क्या, इसी को कहते हैं ओके क्या, P100Physics। देखो बेटा इसी को कहते हैं free falling. Okay free falling. तो अब free falling कितने टाइप होते हैं? तो there are two types of the free falling in the nature. यह है पहला, this is the first case, और यह है free falling का सेकंड केस। तो नेचर में दो तरह की free falling होती है। एक तो बाल को छोड़ दिया जाए, किसी भी वस्तु को आप छोड़ दीजिए किसी भी ऊंचाई से, कोई वेलोसिटी मत दीजिए, किसी ऊंचाई से छोड़ दीजिए, वह अंडर ग्रेविटी गिरे, उसे कहते हैं free falling. कोई वस्तु छोड़ दीजिए, देखिए यह मैं छोड़ दिया तो this is the free falling. और दूसरा केस होता है कि आप किसी वस्तु को, पहला नेचर में दो ही free falling होती है, नंबर वन वस्तु को छोड़ दीजिए और नंबर दो हॉरिजॉन्टल थ्रो करिए क्षैतिज, क्षैतिज पृथ्वी के समांतर किसी वस्तु को फेंकिए, तो that is also the case of the free falling. वह भी free falling यानी मुक्त रूप से गिरना, स्वतंत्रता पूर्वक गिरना, वह भी उसी का केस होता है। अब तो यहाँ पर माइंड हियर, यहाँ पर कौन पहले टकराएगा, तो देखिए ध्यान दीजिए, डाउनवर्ड नीचे आने की तरफ जब यह बॉल आ रहा है, बी वाला नीचे आ रहा है ना, तो ग्रेविटी इसको नीचे खींच रही है और इसको भी ग्रेविटी नीचे खींच रही है, इसको भी ग्रेविटी नीचे खींच रही है, इसको भी ग्रेविटी नीचे खींच रही है। अब आप सोचेंगे कि ये वाला जो दिए हैं वेलोसिटी, इसका क्या होगा, इसका क्या होगा, तो इसका काम है बॉल को आगे ले जाना। जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दी जाती है उसका काम होता है बॉल को हॉरिजॉन्टल ले जाना, हाँ क्षैतिज हॉरिजॉन्टल लेके जाना। नीचे गिरने में इसका कोई रोल नहीं होता, नीचे गिरने में इसका कोई रोल नहीं होता। तो जब हाइट होती है बराबर, देखिए हाइट तो बराबर है, इसके लिए भी हाइट बराबर है, इसके लिए भी हाइट बराबर है, तो होगा क्या, होगा क्या, देखिए अब होगा क्या कि यह ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस से नीचे भी गिर रहा है, मीन्स कि ये जो वेलोसिटी है वह एक्स एक्सिस पर वेलोसिटी है, यह बॉल को आगे लेकर के जाएगा, गिरने में इसका कोई रोल नहीं होता। तो गिरने में कोई रोल नहीं होता मीन्स देखिए वर्टिकल डायरेक्शन में इसकी इनिशियल वेलोसिटी यू वाई माना जाए तो यू वाई बराबर क्या है, जीरो। इसके पास भी कोई वेलोसिटी नहीं है ना, देखो बेटा इसके पास भी कोई वेलोसिटी नहीं है ना, तो यह भी यू वाई बराबर क्या है, जीरो। तो दोनों का यू वाई जीरो है, यानी कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में आने के लिए दोनों के पास वेलोसिटी नहीं है, पक्का। <laughs> हाँ देखिए दोनों के पास वेलोसिटी नहीं है ना, यू वाई इसका भी जीरो, यू वाई इसका भी जीरो। तो वर्टिकल डायरेक्शन में जब आप इक्वेशन लगाएंगे गैलीलियो इक्वेशन नंबर सेकेंड, तो क्या कहता है नियम, एच बराबर U T plus half G T square, यही है इक्वेशन। एच दोनों का बराबर है, इसका, इसके लिए भी एच वही है, इसके लिए भी वही है। अब देखिएगा यह जो इक्वेशन है ना, यह इक्वेशन गैलीलियो इक्वेशन, यह क्या कहता है, एच यू जी सब एक लाइन में होने चाहिए। तो आप किस एक्सिस पर लगाने जा रहे हैं, वाई पर, एक्स पर नहीं लगाने जा रहे हैं। एक्स का काम है उसको आगे ले जाना, वर्टिकल में कोई रोल नहीं है। देखिए अब वाई डायरेक्शन में नीचे की तरफ वाई डायरेक्शन में यू वाई यहाँ पर हो गया, यह इसके लिए भी वही, उसके लिए भी वही, यू वाई यहाँ भी जीरो और यू वाई यहाँ भी जीरो, यानी वर्टिकल डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं। दोनों ही के लिए क्या बना, ये फैक्ट, ये वाला पॉइंट जीरो हुआ, ये वाला फैक्टर जीरो हुआ, zero plus half G T square. Okay, अब जाते हो बेटा टी बराबर क्या हो गया, तो T equal to under root two H upon G. किसके लिए? यही टाइम इसके लिए भी और यही टाइम इसके लिए भी। तो जब आप अपने छत पर, बिल्डिंग पे, किसी ऊंचाई पे खड़े हो जाइए, एक बाल को छोड़ दीजिए और एक बाल को हॉरिजॉन्टल थ्रो करिए, तो दोनों एक साथ ग्राउंड पर टकराते हैं। तो दोनों के लिए टाइम क्या आया? दोनों के लिए टाइम आया T equal to under root two H upon G, यानी कि दोनों एक साथ ग्राउंड पर टकराएंगे। तो फिर अभी मिलते हैं दूसरे शॉर्ट यानी Quiz के साथ। तो this is the quiz, this is the final answer. यदि यह गिरता है दो सेकंड में तो यह भी गिरेगा दो ही सेकंड में, दोनों एक साथ ग्राउंड पर टकराते हैं। ओके।